कई बार ऐसा होता है हम ना बहुत तरह के फेस पैक ट्राई करके थक चुके होते हैं, लेकिन हमें हमारा मनपसंद रिज़ल्ट नहीं मिलता। तो अब हम ना निराश भी होने लग जाते हैं कि जब हम लोगों को देखते हैं कि उनका चेहरा इतना ग्लो करता है, वो ऐसा क्या लगा रहे हैं जो उनका चेहरा इतना ग्लो कर रहा है। हम भी तो इतना कुछ ट्राई कर रहे हैं लेकिन हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो क्यों नहीं है? पता जानते हो आप यहाँ एक गलती कर रहे होते हो। कौन सी? आप क्या करते हो, कोई भी फेस पैक उठाते हो, लगाया, 10-15 मिनट रखा, उसके बाद वॉश कर लिया, फिर देखते हो अरे रिज़ल्ट तो कुछ भी नहीं आया, स्किन तो सेम टू सेम है, कोई फ़र्क ही नहीं है स्किन के ऊपर, ज़रा सा भी ग्लो नहीं है। अब गलती कहाँ हो रही है? यहाँ गलती ये हो रही है, आप कोई भी फेस पैक उठाते हो, अपनी स्किन के ऊपर लगाते हो, क्या आप जानते हो हर फेस पैक हर किसी के लिए नहीं बना, तो वो रिज़ल्ट कहाँ से देगा? जो चीज़ आपकी स्किन के लिए बनी है वही तो रिज़ल्ट देगी ना। इसलिए आज मैं जो आप लोगों के लिए फेस पैक लेके आई हूँ ना, इसको एक बार ट्राई करके देखना। अरे ये क्या, अभी तो आप बोल रहे थे हर कोई फेस पैक हर किसी के लिए नहीं बना, तो अब ये फेस पैक कैसे जाने कि ये हमारे लिए बना है। ये जो मैं फेस पैक आप लोगों को बताने जा रही हूँ ना, ये हर तरह की स्किन को सूट करता है, हर तरह की स्किन को ग्लोइंग बनाता है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि आप मेरी बात पे यकीन करें, मैं ये बोलूँगी कि आप खुद इसको ट्राई करके देखें और इसके बेनिफिट जब आपको मिलेंगे तो आप खुद ब खुद जान जाओगे कि ये कितना अच्छा फेस पैक है। जब आप इस फेस पैक को लगा के बाहर निकलोगे ना, तो लोग आपको ना रोक के पूछेंगे, आपको टोकेंगे कि आज आपने ऐसा क्या लगाया जो आप इतने ग्लो कर रहे हो, आप इतने चमक रहे हो। हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो बेल का बटन है ना उसको भी दबा लीजिए, ताकि मैं जब नई वीडियो डालूँ वो आप तक आसानी से पहुँच जाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और comment करके भी मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो देरी किए बिना चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
फेस पैक लगाने से पहले अपने फेस को अच्छी तरह से साफ़ करूंगी। अपने फेस को साफ़ करने के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ कच्चा दूध। इसमें मैं डाल रही हूँ नींबू के रस की कुछ बूंदें। नींबू का रस डालने से ना ये दूध थोड़ा फट गया है। अब ये फटे हुए दूध को हमने अपने फेस के ऊपर अच्छी तरह से लगाना है। ये बहुत अच्छा क्लींजिंग मिल्क बनकर तैयार हुआ है। ये हमारे ना चेहरे की पूरी गंदगी को अच्छे तरीके से बाहर निकाल लाएगा। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कच्चा आलू। इसको ना मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। अब मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है। अब एक छलनी लेके ना इसका रस निकाल लूँगी। ये जो पल्प बच गया ना, इसको हमने फेंकना नहीं है, इससे हम ना अपना स्क्रब करेंगे, ठीक है। स्क्रब बनाने के लिए हम लेंगे आलू का पल्प, ये एक चम्मच के करीब है। इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हनी और कुछ बूंदे नींबू के रस की।
इनको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है, ठीक है। ये जो आलू का पल्प है ना, वो हमारी स्किन से डेड स्किन को हटाएगा और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। हनी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा। नींबू का रस हमारी स्किन की ना जो टोन है उसको लाइट करेगा। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अपना फेस वॉश नहीं किया क्योंकि मेरे फेस पे इस समय कुछ भी नहीं लगा हुआ था। इसी के ऊपर मैं डायरेक्ट स्क्रब करूँगी। लेकिन अगर आपके फेस के ऊपर मेकअप था या आपको फेस वॉश किए हुए काफ़ी देर हो गई थी तो प्लीज़ अपने फेस को पहले वॉश करना, उसके बाद ही स्क्रब करना। अब हमने ना इससे मसाज करनी है दो मिनट। दो मिनट स्क्रब करने के बाद अब हम लगाएंगे अपना face pack. Face pack बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे दो से तीन चम्मच आलू के रस की, एक चम्मच बेसन की, एक चम्मच मसूर दाल का पाउडर और चौथाई चम्मच नींबू का रस, ठीक है। इन सभी चीज़ों को ना हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आलू का रस स्किन के दाग धब्बे हटाकर ना स्किन पर चमक लाएगा। अगर स्किन के ऊपर झुर्रियाँ, फाइन लाइंस हो तो उसको भी कम करेगा। और ये जो बेसन बेसन हमारी स्किन से डेड स्किन हटाकर टैनिंग को दूर करके हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा और स्किन को लाइट बनाता है। मसूर दाल का पाउडर चेहरे को बेदाग और खूबसूरत बनाता है। इसके इस्तेमाल से ना स्किन चमकने लगती है। अब हमने जो इसमें नींबू का रस डाला है ना, ये ऑयली स्किन के लिए तो बहुत ही अच्छा है। नींबू ना स्किन को ब्राइट करेगा, ब्लैक हेड्स को दूर करता है। अगर स्किन टोन ख़राब है ना तो उसको भी ठीक करता है। एक बात और, जिनकी स्किन ड्राई है ना, वो इसमें ना आधा चम्मच हनी भी मिलाएं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके अपने चेहरे पे लगा लें। एक बात और कहूँगी फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें से कोई चीज़ सूट नहीं करती ना तो प्लीज़ उसको स्किप कर दें, उसको मत लगाएं। फ्रेंड्स, इसमें ना मैंने चुटकी भर हल्दी भी डाली है, वो पता नहीं कैसे शूट होने से रह गया। आप इसमें चुटकी भर हल्दी भी ज़रूर डालना, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको, क्योंकि सभी जानते हैं कि हल्दी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से निखारती है, क्योंकि ये एंटीसेप्टिक भी होती है, एंटी बैक्टीरियल भी होती है। हल्दी और बेसन तो सभी जानते हैं कि ये सदियों से ही हमारे स्किन के लिए इस्तेमाल होते आ रहे हैं, ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से निखारते हैं। हल्दी और बेसन का तो साथ सदियों पुराना है, ठीक है। अब इन सभी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है और अपने चेहरे के ऊपर लगाना है। गर्दन पे भी लगाएं अच्छे तरीके से। अब इसको ना पंद्रह मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे सूखने के लिए। अगर आप इसे अपनी आंखों के नीचे लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट हो गए मेरे फेस पे इसको लगे, रिज़ल्ट आपके सामने है। है ना पॉजिटिव रिज़ल्ट, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है इसका। आप एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखें, आपको इसके बहुत अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। अब मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करूंगी। आप अपना मनपसंद कोई भी मॉइस्चराइज़र लगाएं, लेकिन कोई भी फेस पैक लगाते हो ना, उसके बाद अपनी स्किन को ज़रूर मॉइस्चराइज़ करें। यहाँ पे मैं ले रही हूँ विटामिन ई, आपको जो सूट करता है आप वो लें।
आप इस फेस पैक को दिन में कभी भी लगा सकते हो, रात को भी लगा सकते हो, जब आपका दिल करे तब लगाओ। इसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो आप इस फेस पैक का इस्तेमाल करो। हम फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।